आज हम N C E R T class seven English book Honeycomb chapter four the ashes that made tree bloom इसके question answer करेंगे। जो दोनों बुक आपकी class seven English के हनीकॉम्ब और एन एलियन हैंड, जिसको सप्लीमेंट्री बुक भी बोलते हैं, दोनों का सॉल्यूशन स्टार्ट हो चुका है। दोनों की प्लेलिस्ट बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यदि आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। तो इसके question answer start करते हैं। पहला क्वेश्चन है, why did the neighbour kill the dog. Neighbour means पड़ोसी, पड़ोसी ने कुत्ते को क्यों मार डाला? तो आंसर रीड करते हैं, the neighbour killed the dog, पड़ोसी ने कुत्ते को मार डाला, इन फ्रस्ट्रेशन निराशा में, एंड एंगर और गुस्से में। They were expecting the dog, वे आशा कर रहे थे, the dog help them कि कुत्ता उनकी सहायता करेगा, फाइंड ए ट्रेजर एक खजाना ढूंढने में। But the dog took them to a place, परंतु कुत्ता उनको एक जगह लेके चला गया, वेयर जहाँ, there was a dead kitten, वहाँ एक बिल्ली का मरा हुआ बच्चा था। They got angry, वे गुस्सा हो गए, एंड किल the dog और कुत्ते को मार डाला। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये ऊपर क्वेश्चन दिए गए, थ्री क्वेश्चन ऊपर, ठीक है, और तीनों के थ्री थ्री ऑप्शन नीचे दिए गए, इनमें से राइट ऑप्शन आपको चूज करना है, ठीक है। पहले ही मैंने ग्रीन कलर से पहले ही हाईलाइट कर रखा आंसर है। तो पहला आंसर क्वेश्चन रीड करते हैं, the old farmer and his wife love the dog, जो बूढ़ा किसान और उसकी पत्नी है कुत्ते को कैसे प्यार करते थे? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, as if it was their own baby, ऐसे प्यार करते थे जैसे कि वह खुद का बच्चा हो। When the old couple became rich, जब ओल्ड कपल है बूढ़ा किसान और उसकी पत्नी रिच हो गए, अमीर हो गए, तो उन्होंने कैसा बिहेव किया? लाइफ कंफर्टेबली, वो बहुत ही आरामदायक तरीके से रहने लगे, एंड वर जेनरस, दयालु हो गए, टुवर्ड्स their poor neighbours, अपने गरीब पड़ोसियों के प्रति दयालु और हो गई। The greedy couple borrowed the mill and the mortar to make, जो ग्रीडी लालची कपल था उन्होंने मिल मतलब जो आटा पीसने की चक्की थी और मोटर ओखली, उसको बोरोड मतलब दफना दिया, टू मेक क्या बनाने के लिए? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ए पाइल ऑफ गोल्ड, सोने का ढेर बनाने के लिए। Question number working with the text के क्वेश्चन आंसर आगे। पहला क्वेश्चन है, the old farmer is a kind person, old farmer एक काइंड पर्सन था। What evidence, कौन से सबूत है मिलते आप लोगों को, of evidence of his kindness, उसकी दयालुता के, do you find in the first two paragraph, शुरू के जो दो पैराग्राफ है उसमें से ऐसे एविडेंस सबूत ढूंढने, ऐसी लाइन ढूंढ के आपको लिखनी है जिससे यह साबित होता है कि ओल्ड फार्मर एक दयालु पर्सन था। आंसर रीड करते हैं, the old farmer is a kind person, जो बूढ़ा किसान था एक दयालु पर्सन था। The first paragraph says that, पहले पैराग्राफ में क्या मिलता आपको, old couple treated the dog as if it were their own sir own child, sorry, जो बूढ़ा कपल था कुत्ते को ऐसे ट्रीट करते थे जैसे कि वह उनका खुद का बच्चा हो।
They used to feed him pieces of fish, वे उन्हें मतलब मछली के टुकड़े खिलाते थे। Their own chopsticks, अपनी खुद की वो चम्मच या जो कांटा होता है ना उससे ही खिलाते थे उसको मछली के टुकड़े। They used to offer him boiled rice, उसे वे उबले हुए चावल भी देते थे। The second paragraph says that, और दूसरे पैराग्राफ से हमें क्या मिलता है, the old man often give food to the birds, जो बूढ़ा आदमी वो प्राय क्या है पक्षियों को खाना देता था। क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं, what did the dog do to lead the farmer to the hidden gold. मतलब जो कुत्ता था उसने किसान को हिडन गोल्ड जो छुपा हुआ सोना था उसकी तरफ ले जाने के लिए क्या किया डॉग ने। The dog came running towards the farmer to a place, जो डॉग है वो दौड़ता हुआ किसान के पास आया एक जगह पर, एंड बिगेन स्क्रैचिंग it, और वहाँ पे पंजे से खोदने लग गया उसको। The old man at first first thought, सबसे पहले पहले तो सोचा ओल्ड मैन ने that the dog was just playing, कि कुत्ता केवल खेल रहा है। ओल्ड मैन और ओल्ड फार्मर एक ही बात है, किसान के लिए ही इस्तेमाल किया गया है, बूढ़े किसान के लिए ही। जस्ट प्लेइंग, सबसे पहले तो ओल्ड मैन ने सोचा कि कुत्ता खेल रहा है, ऐसे ऐसे स्क्रैचिंग कर रहा है। But when it kept running, परंतु जब उसने दौ, दौड़ता रहा जब वो, एंड विनिंग और हिनहिनाता रहा, मतलब आवाज़ करता रहा, the old man followed it, तो बूढ़े आदमी ने उसका पीछा किया, it to the place, एक जगह तक पीछा किया, and found the hidden gold, और उसे वहाँ छुपा हुआ सोना मिला। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसका। क्वेश्चन नंबर थर्ड का, how did the spirit of the dog help the farmer first. जो कुत्ते की आत्मा थी उसने कैसे सहायता की फार्मर की सबसे पहले। आंसर इसका यहाँ पे नीचे दिया गया है, फर्स्ट का आंसर ये है, रीड करते हैं फर्स्ट का answer, the spirit of the dog came in the farmer's dream. जो कुत्ते की आत्मा ही वो मतलब किसान के सपन में आई, सपने में आई, and first asked him to chop the pine tree, और सबसे पहले उसने क्या कहा कि वह देवदार का जो पेड़ है वो उसको काट दे, एंड मेक मोटर, उससे मोटर ओखली बना ले, एंड हैंड मिल, और एक चक्की बना ले, आउट ऑफ विद, मतलब पेड़ को काट कर क्या है, एक तो ओखली बना ले और एक चक्की बना ले। With the mortar, mortar and mill की सहायता से give the farmer heaps of gold, मतलब किसान को बहुत सारा सोना प्राप्त होगा, क्योंकि वो काम करेगा उनकी सहायता से मोटर और मिल से, तब उसे सोना प्राप्त होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, how did it help him next. दोबारा उसने कैसे सहायता की कुत्ते की आत्मा ने, इसका आंसर नीचे दिया गया सेकंड का देखो यहाँ से, the dog spirit again came in the farmer's dream, जो कुत्ते की आत्मा ही दोबारा से किसान के सपने में आई, for the second time, and told the farmer to collect the ash, और किसान को उसने कहा कि वो ऐस है वो of the mortar and the mill, जो पड़ोसियों ने मतलब क्या जो जला दी थी वो फार्मर की जो ऐस और मोट, मोटर थी ना, सॉरी वो मोटर और मिल जो जला दी थी, उसकी ऐस को इकट्ठा करने के लिए बोला कुत्ते की आत्मा ने। And sprinkle it on the withered trees, और जो मुरझाए पेड़ पर छिड़कने के लिए बोला राख को। And they will they will blossom, और वे खिल जाएंगे, ऐसा करने के लिए बोला कुत्ते की आत्मा ने। Second time the farmer did this, farmer ने ऐसा ही किया in front of the daimyo, जमींदार के सामने। And was awarded with lavish gift, और उसको बहुत सारे इनाम भी दिए डायमियो ने, जमींदार ने। तो जैसे ही मतलब राख छिड़की तो पेड़ हरे भरे हो गए किसान ने। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, why did the daimyo reward the farmer but punish his neighbour for the same act. जो डायमियो है, जमींदार है, उसने किसान को तो इनाम दिया परंतु नेबर को पनिशमेंट दिया सेम कार्य के लिए, क्योंकि दोनों ने मतलब राख छिड़की थी पाइन ट्रीज के ऊपर जो मील और मोटर की राख थी। तो आंसर रीड करते क्या हुआ था, the daimyo rewarded the farmer but punish the neighbour for the same act. This is because when the old farmer sprinkled the ash on the withered cherry tree in front of front of the daimyo it blossom. जब मतलब क्या किसान ने जो राख है उसकी मील और मोटर की जो राख थी उसको मुरझाए हुए पेड़ों के ऊपर डाला तो वे पेड़ क्या ब्लॉसम खिल गए थे। This made the daimyo pleased, इससे डायमियो जमींदार बहुत खुश हुआ विद the farmers act, किसान के काम से, और welcoming welcoming him, और उसका स्वागत किया और उसको इनाम दिया। But the neighbour sprinkle the ashes on the tree in front of the daimyo, परंतु किसान ने भी मतलब क्या है डायमियो जमींदार के सामने क्या है राख छिड़की थी, छिड़कना या डालना राख पेड़ों के ऊपर। नथिंग ब्लॉसम मतलब कुछ भी नहीं खिला, नथिंग ब्लॉसम कुछ भी नहीं खिला। बट it's fine particle, परंतु इसके जो महीन कण थे, छोटे छोटे कण, एंटर his nose, किसान की और जो डायमियो जमींदार की नाक में घुस गए, एंड his wife, और उसकी पत्नी की आंख में घुस गए। Thus this spoiled the whole programme, इससे सारा प्रोग्राम खराब हो गया। एंड इरिटेटेड the daimyo, इससे मतलब क्या गुस्से में हो गया जमींदार। That's why the daimyo punish the neighbour, इस तरीके से डायमियो ने किसान को क्या सॉरी नेबर को क्या है पड़ोसी को पनिशमेंट दिया। सो भाई डियर स्टूडेंट, आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं। अगली वीडियो में आप लोगों से हम जल्दी मिलेंगे, तब तक बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।